रेडी का नीचे option मिल जाते हो वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाए जवाब देना है इंकम वेरिफिकेशन डालेंगे वह पूछ सकता है दोस्तों अगर आप फोन पे के यूजर है तो देखिए फोन पे में wallet upgrade का option आया है और इसमें KYC करना होगा आपको मतलब आप जो है वीडि आपको क्लिक करना है यहां पर आपके सामने KYC का आजाएगा और यहां पर दिखाएगा कि आप अगर अपग्रेट कर लेते हैं तो लाग कर लिमिट बढ़ जाएगा और जो है मनी कर सकते हैं अपने बैंक में विड्रो एनी टाइम तो देखिए यहां पर सबसे पहले कुछ विडियो KYC कैसे होता है आगे का प्रोसेस हम यहां पर सकीन रिकॉर्डिंग में दिखाएंगे आपको और यहां पर सबसे पहले अपना पैन नंबर चेक करिएगा यहां डालिएगा आपके पैन कार्ड में जो नाम है वह यहां डालिएगा आपका डेट ऑब बर्थ है जो यहां डालिएगा उसके बाद वरिफाअब पैन पर क्लिक करिएगा तो आपका पैन नंबर अगर सई यह नेम सब कूको सही है डेट वब सेय तो आपका पैन वरिफिकेशन हो जाएगा नेक्स्ट इस्टिप में आपको अधार कंसेंट आएगा यहां पे आपको आदार का न पर नीचे क्लिक करेंगे तो कुछ डीटेल्स यहां पर डालने का ओपसन आएगा कि आप जो है प्रे पैरेंट्स डीटेल में किसका रखना चाहते हैं फादर चूस कर लेंगे उसके बाद डीटेल चूस कर लेंगे एन्वल इंकम वगएरा डाल दीजिएगा यहां पर उसके क्लिक करिएगा उससे पहले कुछ यहां पर कंडिशन्स है कि आपको अपना पैन कार्ड औरिजिनल आपके साथ रखना होगा इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना चाहिए उसके बाद जो है आप लाइट एरिया में बैठे हो कि आपका मतलब की अच्छा सा चेहरा दिखे औ अगर आप वीडियो के वैसी करना चाहते हैं तो इस टार्ड वीडियो वेरिफिकेशन का नीचे आपसन मिल जाता है उसको जब आप करिएगा अब यहां पर आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा आप जो है परमिशन को इलाओ कर देंगे माइक परमिशन मांगा जा रहा आपके सामने आएगा यहां पर बोल रहा है कि आपका औरीजनल पैंकार्ड आपके पास है तो यहां पर एक टिक लगाने का उप्शन मिलेगा टिक लगाके आई-म रेडी का नीचे उप्शन मिल जाता है उसको क्लिक कर दिजेगा जैसे क्लिक करेंगा कुछ लोडिंग लेगा या कॉल लगा है उस एरिया में जो है आपका एड्रेस या पीन कोर्ड पूछा जा सकता है जो इनकम वेरिफिकेशन डालेंगे वह पूछ सकता है आपके मॉबाईल नमबर का चार डिजट लास्ट वाला या फरस्ट वाला इस तरह का सवाल किया जा सकता है यहां पर जो है पूछा गया, इस तरह से आप जो भी सवाल करें, उस सवाल का जवाब देना है आपको, और आपका विडियो वेरिफिकेशन सक्सेच्फुल हो जाएगा, उसके बाद आपको बोला जाएगा कि विदिन थ्री डेस के अंदर आपका KYC अपडेट कर दिया जाएगा फोन पे के अंदर